लगातार मिल रहे हैं। अजीत कुमार जी का सवाल आया है व्हाट्सएप पर, आईओसी के 8000 शेयर्स हैं और इन्होंने जो खरीदारी की है ये आठ सौ बयासी पर की है। अब इनसे बात तो नहीं हो पाई है, हाल फिलहाल की खरीदी की जान पड़ रही है। राहुल जी क्या सलाह देंगे आईओसी पर? हल्के मुनाफे में है इस वक्त ये, क्योंकि क्वांटिटी भी इन्होंने काफ़ी ज़्यादा ले रखी है इस शेयर की, इस वजह से पचपन हज़ार के आसपास का इनको मुनाफा हो रहा है और तेज़ी के लिए बने रहना चाहिए आईओसी में।
अभी चार्ट स्ट्रक्चर तो यही सजेस्ट कर रहा है कि तेजी के लिए बने रहना चाहिए। क्वांटिटी ज्यादा लिया है तो थोड़ा सा कॉशियस रहना जरूरी है। तो एक उनको मैं बता दूं तो एक लेवल है आईओसी का 178 से लेके 172 तक, तो थोड़ा अगर आईओसी रिट्रेस भी होता है, प्रॉफिट बुकिंग भी आता है, ये 172 से लेके 178 का लेवल में फिर से एक बाउंस देखने को मिल सकता है। तो उनका कॉस्ट पे, कॉस्ट से एक्चुअली डेढ़ रुपए कम एक स्टॉप लॉस रखना चाहिए उनके लिए, बट ये कैविएट के साथ कि एक बाई लेवल बिल्कुल उसके नीचे है और होल्ड करने की सलाह।
आईओसी को होल्ड करने की सलाह है। राजस्थान चलेंगे, वहां से जयकर्ण जाखड़ हमारे साथ हैं। जयकर्ण जी नमस्कार, पूछिए क्या जानना है आपको?
नमस्कार साहब। सर मेरे पास में टेक्सो और रेल के 930 शेयर हैं सर, और 190 194 के एवरेज है सर।
जी सर पूछिए अपना सवाल। 930 भाव बताएंगे सर?
मैं शॉर्ट टर्म के लिए लिया था लेकिन हाँ।
194 194 का एवरेज है। texmaco rail बिल्कुल इनके भाव के आसपास ही चल रहा है। एक सौ चौरानवे की एवरेज है, एक सौ चौरानवे रुपए से थोड़ा ही नीचे है। हालांकि आज हम तेजी देख रहे हैं साढ़े तीन परसेंट के आसपास की। राहुल जी, texmaco rail ये शेयर चला बहुत है, ऊपरी स्तरों से थोड़ी थोड़ी प्रॉफिट टेकिंग का शिकार हो रहा है। texmaco rail क्या अभी बने रहे? शॉर्ट टर्म का क्या भी होगा आपका?
एंट्री प्राइस अगर मैंने सही सुना तो 194 के आसपास था, तो अगर उनका एंट्री प्राइस 194 के आसपास है, होल्ड करना चाहिए। अगला रेजिस्टेंस जो अब वीकली चार्ट पे दिखाई दे रहा है वो 206 के आसपास है, तो वहां तक 205, 206 उस लेवल के अराउंड, तो उस लेवल तक तो होल्ड कर सकते हैं, जहां पे उनको फिर से कॉल करके एक और रणनीति लेनी पड़ेगी कि क्या करना चाहिए।
ठीक है, texmaco rail को होल्ड करने की सलाह है।